क्या अर्मान मलिक का हो जाएगा एविक्षन? वह आखिर विशाल पांडे को धपड मारने के बाद अर्मान को आखिर क्या सजा मिलेगी? इस बात के लिए फैंस का फीज ज्यादा सवाल उठा रहे हैं वह भी रीसेंटल एक बड़ी खबर सामने आये कि अर्मान मलिक और विशाल पांडे के बीच जगडा हुआ जिस दोरान अर्मान मलिक आउट ओफ कंट्रोल हो गए और उन्होंने विशाल पांडे को थपड मार दिया यहाँ पर अभी एक मुद्दा आता है कि आखिर ऐसा क्यूं हुआ तो खबरों की माने तो विकेंड के वार पर इस बार पायल मलिक घर के अंदर जाने वाली है स्टेज पर वोनिल कपूर के सामने अर्मान और वाकी सभी घरवालों को एक बात बताएंगी और उनका कहना ये रहेगा कि कृतिका मलिक को लेकर विशाल पान्डे के इंटेंशन ठीक नहीं है विशाल पान्डे ने इस बात को लवकेश कटारिय के साथ डिस्क्लोस किया था कि वो कृतिका मलिक को पसंद करते हैं उन्हें वो काफी सुन्दर लगती है उन्होंने कटारिय से कहा था कि मुझे भावी काफी सुन्दर लगती है और इसमें कुछ गलत नहीं है नजरिया मेरा बिल्कुल ठीक है मैं बस एक बात कह रहा हूँ अब इस बात को पायल मलिक ने जिस तरह से इंटरप्रेट किया वो सच में हरान कर देने वाला था पायल ने घर में आकर ये कहा और इसके बाद अर्मान प्रितिका काफी गुस्सा हो जाते हैं विशाल पर और खबरों की माने तो यही वज़ा बताई जा रही है कि अर्मान मलिक ने विशाल पांडे पर थपड़ लगा दिया विल्य बात तो रही फाइट की लेकिन अब बात करें सजा की तो यहाँ पर फैन्स सवाल उठा रहे हैं कि अब तक ये रूल जिस युसने भी तोड़ा है उसे घर से बाहर का रस्ता दिखाया गया है पहले भी कई सीजन्स में ऐसा हुआ है जब गुसे में आउट अफ कंट्रोल होकर कंटेस्टन्स एक दुछे पर हाथ उठा देते हैं लेकिन इसकी सजा उन्हें जरूर मिलती है अब अर्मान मलिक जो घर के अंदर काफी पसंद किये जा रहे थे घर के बाहर लोग उन्हें काफी सपोर्ट कर रहे थे बिग बॉस का खेल काफी इंट्रस्टिंग बना रहे थे तो अब इस बीच के अर्मान मलिक को एविक्ट कर दिया जाएगा क्या रूल तोडने के लिए अर्मान मलिक का एविक्षन हो जाएगा वैल ये खबर इस वक्त कफी ज्यादा तूल पकड़ रही है आपको बता दे कि इस मामले में निरकपूर पाकिसभी घरवारों से भी राय लेंगे ये भी कहा जा रहा है और वहीं इस बार का विकेड कवार काफी इंप्रस्टिंग होने वाला है आपको बता दे अपसे कुछ वक्त पहले पायल मलिक मुंबई में फिल्म सिटी के पास देखी गई थी आपको बता दे कि लवकेश कटारिय को इस बारे में पता था क्योंकि विशाल पांडी लवकेश कटारिय काफी अच्छे दोस्त है विशाल ने कटारिय से इस बात को डिस्ट्रोस किया था लेकिन यहाँ पर उन्होंने ये बात किसी को नहीं बताई हाला कि कैमरे पर आई लोगों ने देखा सुना क्लिप्स काफी वाइरल थे और लोग तरह तरह के सपर रियाक्शन्स ले रहे थे अब पायल के इस स्टेटमेंट के बाद घर में जो बवाल हुआ उस पर आपका क्या कुछ है कहना क्या आपको लगता है अर्मान मलिक का एविक्शन होना चाहिए कॉमेंट सेक्षिन में ज़रूर बिताईए साथी बॉलिवूट से जोड़ी ख़बरों के लिए देखते रहें फिल्मी बीट